दोस्तों स्वागत आपका शेयर मार्केट एक्सपर्ट में आज हम बात करने वाले हैं आशा पूरा माइन कैम लिम्टेड के बारे में जो कि 14 फारवरी तो 14 फारवी 24 को डिकलेर हुआ है तो चलिए चलते हैं इसका रिजल्ट कैसा रहा और देखते हैं कि इसके स्टॉक रिजल्ट का कम्प्लीट अनलेसिस करेंगे उसके बाद देखेंगे कैसा रहा इसका रिजल्ट तो चलिए चलते हैं कि हमें कंपणी के बारे में देखें कि इसकी टोटल इंकम की बात की जाए तो इसमें 9711 क्रोण रुपए और अधर इंकम जोड़कर देखा जाए तो यह पूरी अपनी गमण 10,004 क्रोण रुपए आती हुई दिखाई दिया और आगे इसमें बात की जाए तो और इसके पिछ 31 परसेंट की टोटल इंकम की ग्रोथ अपने को देखने को जंप देखने को मिला है और जो कि कौर्टर ओन कौर्टर बेसिस पर जंप देखने को मिला है और अगे बात की जाए तो येर और येर बेसिस पर बात की जाए तो इसमें क्या इसमें लगबक 36 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिलेगी आपको इसके total profit की बात की जाए तो हमें यहां में 3,706 क्रोण रूपए देखने को मिलेगा और पिछले quarter basis एक या सासो शासो शातर क्रोण रूपए था और जारी quarter on quarter basis पर देखा जाए तो quarter on quarter basis पर देखा जाए तो तो year on year basis पर दो सो चार क्रोन रुपए था पिछली बार का profit और इसके पिछले साल और इस साल देखा जाता है 3400 शाहतर लंग बंग इसमें 700% के profit growth देखने को मिली है year on year basis पर देख लो कितना अच्छा कंपणी ने परफॉर्म किया है यह अपना रिजल्ट और अगर इसके EPS की बात की जाए EPS मिन्स Earning Per Share की बात की जाए तो पिछले साल था 22 पैसे फिर पिछले क्वाटर में बढ़कर हो चुका था 2 रुपए और आप इससे आगे बढ़कर हो चुका था 3.86 लगबग 2X पर शे में ग्रोफ देखने को मिली है तो मिला कर जड़ी रिजल्ट का आउटकम निकाला जाए तो इसमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट रहा है कंपणी का और काल के दिन कंपणी के स्टॉक में अच्छी घासी बढ़कर देखने को मिल सकते हैं और अगर आपको हमारा रिजल्ट क अच्छा लगा हो तो कि लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन प्रेस किए ताकि आगर का नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिलता रहें